गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो बेटा सभी? तो बेटा अपना एग्रीकल्चर बायोलॉजी जो है उसमें अपना अगला टॉपिक आता है पुनरोत्पादन। पुनरोत्पादन, देख बेटा नाम से ही पता लग रहा है, यानी पुनः उत्पादन। पुनरोत्पादन जो है, अगर इस शब्द को अलग करें तो क्या आता है, पुनः उत्पादन। किसी चीज का पुनः क्या करना, उत्पादन करना। ठीक है बेटा, अब पुनः उत्पादन क्या है वो देखना एक बार। देख बेटा, कोई भी प्रजाति जो है, किसी भी पादप की जो प्रजाति है, उस प्रजाति के जो बीज हैं, भाई कोई अच्छी प्रजाति है जिसका हमने विकास किया है, बीज हैं, तो उस प्रजाति के बीज को खेत में उगाया जाता है। खेत में उगाना और उगाकर उससे नए बीज प्राप्त करना। कोई भी प्रजाति जो है, अच्छी प्रजाति जो है, इस प्रजाति के बीजों को खेत में उगाकर नए बीज प्राप्त करने की जो क्रिया है वो पुनरोत्पादन कहलाती है। भाई जो अच्छी प्रजाति है उसके जो बीज हैं उनको खेतों में उगाकर उनसे नए बीज प्राप्त करने की क्रिया पुनरोत्पादन कहलाती है। ठीक है बेटा, पुनरोत्पादन जो है इसमें जो जनन द्रव्य, जनन द्रव जो एकत्रित आपने किया है, जिसका संग्रह किया है, अच्छे जनन द्रव जो है उसका जो हमने संग्रह किया है उसे कुछ वर्षों तक, कुछ वर्षों तक उसका उत्पादन किया जाता है। भाई जो अच्छी गुणों वाली जो किस्म है, अच्छा जनन द्रव है जिसका हमने संग्रह किया है, ये पढ़ लिया था आपने जनन द्रव का संग्रह, तो उस जनन द्रव जो है उसका कुछ वर्षों तक उसका पुनरुत्पादन किया जाता है ताकि उनके बीज जो हैं उनकी संख्या में वृद्धि की जा सके। ये स्थिति है, स्थिति जो है ये पुनरुत्पादन कहलाती है। यानी अच्छी जाति के जो बीज हैं उनको खेत में उगाकर नए बीज प्राप्त करना। ठीक है बेटा, ये पुनरुत्पादन हो गया, बस इतना ही है ये। अगला जो टॉपिक है अपना वो है आनुवांशिक, आनुवांशिक अपरदन। आनुवांशिक अपरदन। देख बेटा, आनुवांशिक अपरदन क्या है?
देखिए बेटा, अपरदन का मतलब होता है हटना और आनुवांशिक मतलब जो आनुवांशिक गुण है उनका हटना। देखिए बेटा, अनेक कृषि फसलें हैं या जंगली प्रजातियां हैं, कृषि फसलें या जो जंगली प्रजातियां हैं उनमें उपस्थित उनमें उपस्थित विविधता, यानी जो विभिन्नता या विविधता जो पाई जाती है, उस विविधता में धीरे धीरे कमी होना, धीरे धीरे क्या होना, कमी होना ही आनुवांशिक अपरदन कहलाता है। भाई कोई भी जंगली प्रजाति है या कृषि फसलें हैं, उन फसलों में जो विविधता पाई जाती है उस विविधता का धीरे धीरे कम होना ही आनुवांशिक अपरदन कहलाता है। अब आनुवांशिक अपरदन जो है इसके कारण क्या हैं, यानी किन कारणों से आनुवांशिक अपरदन होता है। नंबर एक, देसी किस्मों, जो देसी किस्म है उन किस्मों के स्थान पर, देसी किस्मों के स्थान पर जो उन्नत किस्म है उनको व्यापक स्तर पर उगाना, व्यापक स्तर पर उगाना। अगर देसी किस्में जो हैं उनके स्थान पर कौन सी किस्में उगा रहे हैं हम, लगातार उन्नत किस्में उगा रहे हैं, तो देसी जो किस्में हैं उनमें विविधता धीरे धीरे क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि देसी किस्में हम उगा नहीं रहे और उन्नत नई किस्में उगा रहे हैं। ठीक बेटा। दूसरा इसका कारण है खेती। खेती जो है उसकी सुधरी जो पद्धतियां हैं उनके कारण जंगली प्रारूप, जंगली प्रारूप का समाप्त होना। भाई खेती जो है उसमें नई नई तकनीकें आई हैं और उन तकनीकों के कारण धीरे धीरे जो जंगली प्रजातियां थी या प्रारूप थे वो धीरे धीरे क्या हो गए, समाप्त हो गए। ठीक बेटा। तीसरा है कि लगातार जनसंख्या जो बढ़ रही है और उस जनसंख्या के कारण जो है जंगली जो क्षेत्र होते हैं, जंगली जो क्षेत्र हैं वो या तो खेती में रूपांतरित हो गए या उन्हें चारागाह, चारागाह बना दिया गया, जिससे भाई जंगली प्रजातियां खत्म हो जाएंगी। भाई जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है तो जनसंख्या बढ़ने के कारण जो जंगल हैं उनको खेती में रूपांतरित कर दिया गया या चारागाह बना दिया गया, जिसके कारण जंगली प्रजातियां क्या हो गई, विलुप्त हो गई। ठीक है बेटा। नंबर चार क्या है, कभी-कभी क्या होता है, कोई कोई खरपतवार, खरपतवार इतनी बढ़ जाती है कि कोई विशेष एक जंगली प्रजाति को नष्ट कर देती है। कई बार कोई खरपतवार जो है वो इतनी बढ़ जाती है, यानी वो इतनी अधिक संख्या में बढ़ जाती है जिससे वो किसी एक जंगली प्रजाति है उसको नष्ट कर देती है, जिसके कारण भी आनुवांशिक अपरदन होता है। तो आनुवांशिक जो अपरदन है उसके कारण क्या हो गए भाई, एक तो देसी किस्मों के स्थान पर उन्नत किस्मों को व्यापक स्तर पर उगाना, खेती की सुधरी तकनीकों के कारण जंगली प्रारूप का समाप्त हो जाना, जनसंख्या वृद्धि के कारण जो जंगली क्षेत्र हैं उनको खेतों में या चारागाह में रूपांतरित करना, खरपतवार जो है उसके कारण कोई विशेष जंगली जाति का विलुप्त हो जाना। ठीक बेटा, ये है आनुवांशिक अपरदन। ठीक बेटा, अब अगला टॉपिक आता है अपना उद्गम केंद्र। उद्गम केंद्र, देख बेटा उद्गम केंद्र क्या है, देखो नाम से पता लग रहा है कि किसी भी जो फसल है उसका उद्गम स्थान, उत्पत्ति स्थान, कहाँ से उत्पत्ति हुई है उस किस्म की, वो उसका उद्गम केंद्र कहलाता है। एक वैज्ञानिक थे वे वीलो, वेविलोव नामक जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने बताया कि फसल जो है, फसल का जंगली, फसल का जंगली प्रजातियों, फसल का जंगली प्रजातियों से उद्गम, फसल जो है उसका जंगली प्रजातियों से उद्गम संसार के विशिष्ट स्थानों या क्षेत्रों में हुआ है। भाई कोई भी फसल है, फसल का जंगली प्रजातियों से उद्गम संसार के कुछ विशिष्ट क्षेत्रों में हुआ है और उन क्षेत्रों को उस फसल का उद्गम केंद्र कहा जाता है। वेविलोव नामक वैज्ञानिक ने क्या बताया कि फसल का जंगली प्रजातियों से उद्गम संसार के विभिन्न क्षेत्रों में हुआ है।
और इन क्षेत्रों को उद्गम केंद्र कहा जाता है। ठीक है बेटा, अब जैसे हम कुछ उद्गम केंद्र और फसलें जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। जैसे हम सबसे पहले भारत की बात करते हैं। भारत जो है इसमें भी कुछ फसलें जो हैं उनका उद्गम केंद्र रहा है भारत। जैसे धान है, धान का उद्गम केंद्र भारत रहा है। धान के अलावा अरहर है, उसका उद्गम केंद्र भी भारत है। चना है, मूंग है, गन्ना है, आम है, हल्दी है। ये क्या है? ऐसी फसलें हैं जिनका उद्गम केंद्र कौन है? भारत में है। यानी इन फसलों का विकास भारत में हुआ है। इन फसलों का विकास कहाँ हुआ बेटा? भारत में। तो भारत इन फसलों का क्या कहलाएगा? उद्गम केंद्र कहलाएगा। ठीक बेटा, तो ये तो हो गया भारत जो है उसका उद्गम केंद्र। ठीक बेटा, भारत के उद्गम केंद्र के बाद नंबर दो पर लेते हैं चीन। भाई चीन किन फसलों का उद्गम केंद्र है? चीन जो है वो किन फसलों का उद्गम केंद्र है? जैसे सोयाबीन है, सोयाबीन, सोयाबीन जो है इसका उद्गम केंद्र चीन जो है ये माना जाता है। मूली है, मूली का उद्गम केंद्र भी चीन माना जाता है। उसके अलावा बैंगन है, बैंगन का भी उद्गम केंद्र कौन कहला, कौन है भाई? चीन है। तो ये उद्गम केंद्र हैं। भारत धान, अरहर, चना, मूंग, गन्ना, आम, हल्दी का उद्गम केंद्र है। चीन जो है ये सोयाबीन, मूली, बैंगन जो है उसका उद्गम केंद्र है। ठीक बेटा, तो ये दो उद्गम केंद्र बताए। उसके बाद नंबर तीन पर लेते हैं। नंबर तीन जो है उस पर आता है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान। देखिए बेटा, अफगानिस्तान जो है, अफगानिस्तान, ये अफगानिस्तान जो है ये गेहूं का, गेहूं का उद्गम केंद्र है। अलसी, अलसी जो है उसका उद्गम केंद्र है। तिल है, तिल का उद्गम केंद्र है। गाजर, गाजर का भी है। प्याज, प्याज का भी है। लहसुन, लहसुन का भी है। बादाम, बादाम जो है उसका उद्गम केंद्र है अफगानिस्तान। किस किस का बेटा? गेहूं, अलसी, तिल, गाजर, प्याज, लहसुन और बादाम का। ठीक बेटा। नंबर चार पर लेते हैं पर्सिया। पर्सिया जो देश है वो किन किन का उद्गम केंद्र है? देखिए बेटा, एक तो राई का, राई का उद्गम केंद्र है, रा, राजमा, राजमा का उद्गम केंद्र है ये, पत्ता गोभी, पत्ता गोभी का भी है ये, जई, जई का है, अंजीर का है। तो पर्सिया में राई, राजमा, पत्ता गोभी, जई और अंजीर जो है ये आते हैं। ठीक बेटा। नंबर पांच पर है मध्य अमेरिका। मध्य अमेरिका बेटा देखिए, मध्य अमेरिका जो है ये मक्का का, मक्का जो है उसका, उसके अलावा सेम, सेम का, शकरकंद, शकरकंद जो है उसका, तरबूज, तरबूज का और पपीता जो है उसका उद्गम केंद्र माना जाता है। किसको बेटा? मध्य अमेरिका को। तो ये है उद्गम केंद्र जहां से किसी फसल की उत्पत्ति मानी जाती है। ठीक है बेटा, अब लेते हैं अगला टॉपिक, इसके अंतर्गत ही उद्गम केंद्र के प्रकार। उद्गम केंद्र के प्रकार, कि उद्गम केंद्र जो है उसके कितने प्रकार होते हैं। तो उद्गम केंद्र जो है बेटा इसके दो प्रकार हैं, जिसमें हम सबसे पहला प्रकार लेते हैं वो है प्राथमिक, प्राथमिक उद्गम केंद्र। प्राथमिक उद्गम केंद्र, ये पहला प्रकार है उद्गम केंद्र का। देखिए बेटा, प्राथमिक उद्गम केंद्र क्या कहोगे भाई? जिस क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में किसी फसल की उत्पत्ति, किसी फसल की जो उत्पत्ति है किसी भी फसल की उत्पत्ति प्रजातियों से होने का विश्वास होता किया जाता है। भाई कोई क्षेत्र है जिसमें फसल की उत्पत्ति प्रजातियों से होने का विश्वास किया जाता है। भाई मान लो कोई एक विशेष क्षेत्र है और उस विशेष क्षेत्र में किसी फसल की विभिन्न प्रजातियों का विकास हुआ है या विकास हुआ है और ये ऐसा विश्वास माना जाता है कि उनका इस क्षेत्र में विकास हुआ है, तो वो क्षेत्र उसका प्राथमिक उद्गम केंद्र कहलाएगा। मान लो किसी भी क्षेत्र में है और उस क्षेत्र में विशेष फसल की प्रजातियों का विकास हुआ माना जाता है या विश्वास किया जाता है कि भाई इस क्षेत्र में फसल की प्रजातियों का विकास हुआ है, तो वो कहलाएगा प्राथमिक उद्गम केंद्र। ठीक है बेटा। दूसरा है द्वितीयक उद्गम केंद्र। द्वितीयक उद्गम केंद्र, द्वितीयक उद्गम केंद्र। देखिए बेटा, द्वितीयक उद्गम केंद्र क्या होता है? जिन क्षेत्रों में, जिन क्षेत्रों में किसी फसल, किसी फसल के कृषि प्ररूप में बहुत अधिक विविधता पाई जाती है, किसी क्षेत्र में फसल के कृषि प्ररूप में बहुत अधिक विविधता पाई जाती है। भाई कोई भी कृषि प्ररूप है और उसमें काफ़ी विविधता या भिन्नता देखने को मिलती है, तो उस क्षेत्र को उसे क्या कहा जाएगा? उसका द्वितीयक उद्गम केंद्र कहा जाता है। भाई जहाँ पर फसल की उत्पत्ति होती है तो प्राथमिक केंद्र, या किसी क्षेत्र में फसल के अनेक कृषि प्ररूप में विविधता मिलती है तो उसे उसे द्वितीयक उद्गम केंद्र कहा जाता है। ठीक बेटा, अब ये हो गया अपना उद्गम केंद्र पूरा हो गया, प्राथमिक उद्गम केंद्र और द्वितीयक उद्गम केंद्र। अब अगला टॉपिक हम लेते हैं संकरण। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, संकरण। देखिए बेटा, संकरण क्या है? संकरण में क्या किया जाता है? दो भिन्न जीन प्ररूप, दो भिन्न जीन प्ररूप, दो भिन्न जीन प्ररूप वाले जो पादप हैं, भाई दो पादप हैं जो भिन्न जीन प्ररूप के हैं, ये दो पादप हैं जो भिन्न जीन प्ररूप के हैं, यानी उसमें अलग-अलग लक्षण हैं, एक ही जाति के हैं लेकिन इनमें विविधता मिलती है। तो दो भिन्न जीन प्ररूप वाले, जो पादप होते हैं उनके परा एक विभेद के या एक पादप जो है उसके परागकण दूसरे पादप जो है उसमें स्थानांतरित किए जाते हैं, यानी परागण करवाया जाता है। एक पादप से दूसरे पादप जो है उसके परागकणों का स्थानांतरण करवाया जाता है और उस स्थानांतरण से जो संतति बनती है या संतति जो बनाई जाती है वो प्रक्रिया क्या कहलाती है? संकरण कहलाती है। किसे कहोगे भाई संकरण? दो विभिन्न जीन पर रूप वाले जो पादप होते हैं उनके बीच में परागकणों का स्थानांतरण करवाकर, भाई एक दूसरे में परागकणों का क्या किया हमने? स्थानांतरण किया। भाई इसके परागकण इसकी वर्तिकाग्र पर डाले, इसके परागकण इसकी वर्तिकाग्र पर डाले, और इस प्रकार जो संतति बनती है या जो संतति बनाने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है? संकरण कहलाती है। संकरण का उपयोग फसल सुधार में, फसल सुधार जो है उसमें 1900 ईस्वी में किया गया। कब किया गया? 1900 ईस्वी के बाद किया गया। क्यों? क्योंकि इन 1900 ईस्वी में मेंडल के आनुवांशिकता के नियम जो हैं उनने उनकी पुनः खोज हुई थी। पढ़ा होगा बेटा आपने ग्यारहवीं में कि मेंडल जो है उसके आनुवांशिकता के जो नियम हैं उनकी पुनः खोज हुई थी 1900 ईस्वी में, और उसके बाद संकरण का उपयोग किसमें किया जाने लगा बेटा? फसल सुधार में किया जाने लगा। ठीक है बेटा, अब देखिए अगला टॉपिक है संकरण के उद्देश्य। संकरण के उद्देश्य, संकरण के उद्देश्य, संकरण के उद्देश्य क्या है? देखिए बेटा, संकरण के मुख्य रूप से दो उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य है संकर बीज उत्पादन, संकर बीज उत्पादन, यानी संकरण का पहला उद्देश्य होगा कि संकर बीज, संकर बीज का मतलब हाइब्रिड जो बीज हैं उनका निर्माण करना। ठीक है, दूसरा है इसमें आनुवांशिक विविधता, आनुवांशिक विविधता का उत्पादन करना, आनुवांशिक विविधता का उत्पादन करना, संकर बीज जो है वो बनाना और आनुवांशिक विविधता यानी आनुवांशिक जो विभिन्नताएं हैं उनका उत्पादन करना। ये दो हैं संकरण के उद्देश्य, संकर बीज का उत्पादन और आनुवांशिक विविधता का उत्पादन। ठीक बेटा, आज के लिए इतना ही। बेटा जो भी काम आपको होमवर्क दिया जाता है पीडीएफ के रूप में वो आप समय पे करें और ये आपका कभी भी किसी भी समय आपका चेक किया जा सकता है। ठीक है बेटा, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.